चैई शिपशंबो भक्तो आपका एक बार फिर से हमारी यूटूब चैनल अगोरी बाबा के अगोर शक्ति मंतरो टोड़के के अंदर आपका स्वागत है अगोर आपने अभी तक हमारी यूटूब चैनल को सस्क्रेब नहीं किया है तो कर ले और साथे साथ बेल आइकन को जुरूब पैस कर दें जिससे कि हमारी जो भी आने वाली नहीं वीडियो की नोटिफिक्सन हम आपको सबसे पहले प्राप्त करा सकें भक्तो चलिए भक्तो आज हम जानते हैं प्याज में कील गाड कर करें दुस्मन को पागल आज हम आपको जो टोटका बताने जा रहे हैं इस टोटके की मदद से आप अपने दुस्मन को पागल कर सकते हो सेफ आपको एक कील और एक प्याज किसमी जुरत होगी और इससे आप अपने दुस्मन को पागल कर सकते हो चलिए भक्तो हम जानते हैं इस टोटके की विदी के बारे में यह टोटका आपको कैसे करना है और किस विदी से करना है और कौन से दिन पे करना है तोटका आपको ध्यान रखो जिसे गुरुवार के दिन या सकरवार के दिन आपको इन दोनु दिन के अंदरी आपको तोटका करना है यहाँ तो आप गुरुवार की दिन कर सकते हो या सकरवार की दिन कर सकते हो और यह तोटका आपको साम की वक्ती करना है सामकू पांच बजे के बाद ही आपको यह टोटका करना है तो कैसे करना है हम आपको बताते हैं चली भक्तो हम जानेंगे इस टोटकी की विदी के बारे में यह टोटका आपको किस विदी से करना है और कैसे करना है सबसे पहले भक्तो आपको एक प्याज लेना है और एक बड़ी केल लेनी है जो आप निम्बू के आरपार कर सकें और आपको एक काला मारकर पेहन लेना है काले मारकर पेहन से आपको क्या करना है हम आपको बताते हैं जो हमने आपको प्याज बताया है उस प्याज पे आपको एक छोटा सा मंतर लिखना है मंतर जो है क्री क्री ऐसे आपको मंतर है जो आपको उस प्याज पे तीन बार लिखना है और उसके साइड में आपको दुस्मन का नाम लिखना है जिसे आप पागल करना चाहते हो पहले आप प्याज के उपर किरी-किरी तीन बार लिख दे फिर उसके उपर उसका नाम लिख दे जिसे आप पागल करना चाहते हो और जो हमने आपको केल बताई है वो केल अपने मुठे में ले मुठे में बंद करके अपने दुस्मन का अपना चेहरा मन में याद रखना है और आप उसको क्या आपकी जुम मनुकामना है कैसे उसको पागल करना चाहते हो वैसे आपको मनुकामना मांगनी है मनु कामना मांगने के बाद में आपको वो कील पे साथ बार फूंक मार देनी है और साथ बार अपने दुस्मन का नाम ले देना है जिसे आप पागल करना चाहते हो नाम लेने के बाद में वो कील आपको सत्रु का नाम लेते हुए उस प्याज के उपर आर पार कर दे सत्रु का नाम लेते लेते उसको प्याज के आर पार कर दे कील को ऐसे करने के बाद में आपको क्या करना है ये सारी विदी होने के बाद में जो हमने आपको प्याज बताया है वो प्याज आपको अपने दुस्मन के घर के अंदर फैंक देना है तो घर के अंदर फैंकने के बाद में यह जो आपका टोटका है सिद्ध हो जाएगा और आपका जो दुस्मन है वो पागल हो जाएगा वैसे तो भक्तों हमने इस टोटके के अंदर आपको टोटके की विदे भी बता दी है टोटका आपको कैसे करना और किस विदे से करना है हमने आपको सबी चीज़े इस टोटके के अंदर बताई है अगर आप किसी कारण यह टोटका आपसे नहीं हो पा रहा है तो हमने आपकी इस वीदा के लिए हमारे गुरूजी के नमबर वीडियो के अंत में लिक रुकलत करवाए हैं आप हमारे गुरूजी से कॉल करके अपनी हर समश्या का समादान आप गुरूजी से करवा सकते हूँ